GLOBAL BHARAT NEWS पर एक बार फिर से लेकर हाजिर है प्रतापगढ जिले की दिन भर की बड़ी खबरें। खबरों की शुरुआत करें इससे पहले आप सभी से एक निवेदन है कि यदि आपने अभी तक GLOBAL BHARAT NEWS को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही कर लें, जिससे आपको सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहें। चलिए देर न करते हुए रुक करते हैं आज की पहली बड़ी खबर।
शुरुआत सदर इलाके खबर से करते हैं, जहां धूमधाम के साथ मनाई गई भगवान परशुराम जी की जयंती, निकाली गई भव्य शोभा यात्रा। बता दें तस्वीरें प्रतापगढ़ शहर की है, जहां कंपनी गार्डन से पूरे शहर में भगवान परशुराम जयंती के अवसर पर निकाली गई शोभा यात्रा भव्य झांकियों ने लोगों के मन मोह लिया। बता दें कि हिंदू मान्यता के अनुसार भगवान परशुराम का प्राकट्य काल प्रदोष काल में हुआ था और ये आठ चिरंजीवी पुरुषों में एक हैं। ऐसी मान्यता है कि भगवान परशुराम आज भी इस धरती पर मौजूद हैं और परशुराम जयंती और अक्षय तृतीया पर किया गया दान पुण्य कभी क्षय नहीं होता। अक्षय तृतीया के दिन जन्म लेने के कारण ही भगवान परशुराम की शक्ति भी अक्षय थी और आठ चिरंजीवियों में भगवान परशुराम समेत महर्षि वेदव्यास, अश्वत्थामा, राजा बलि, हनुमान, विभीषण, कृपाचार्य और ऋषि मार्कंडेय है, जो आज भी इस कलयुग में विचरण कर रहे हैं। जिसे लेकर प्रतापगढ़ शहर में धूमधाम के साथ भव्य झांकी निकाली गई और शोभा यात्रा में हजारों लोग शामिल हुए। खबरों में आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे सदर इलाके की अगली खबर, जहां ईद की नमाज अदा कर मिले गले और दी गई मुबारकबाद। नमाजियों से भर गई ईदगाह तो खेतों में चटाई बिछाकर पढ़ी गई नमाज, देश की खुशहाली मांगने को एक साथ उठे हजारों। बता दें कि ईद उल फितर की नमाज शनिवार को सुबह भुलियापुर स्थित ईदगाह में खुशनुमा माहौल में अकीदत के साथ पढ़ी गई। हजारों की संख्या में जुटे नमाजियों ने एक साथ हाथ उठाकर खुदा से देश की खुशहाली और तरक्की की दुआ मांगी। इसके बाद एक दूसरे को गले लगकर ईद की मुबारकबाद दी। ईदगाह पर लोगों में महिलाओं और बच्चों ने खरीदारी की। इस दौरान प्रतापगढ़ के जिलाधिकारी डॉक्टर नितिन बंसल के अलावा पुलिस अधीक्षक सतपाल अंतिल और भारी पुलिस बल की तैनाती रही। बता दें कि सुबह नौ बजे भुलियापुर ईदगाह पर नमाज अदा करना था, जिसे लेकर शांतिपूर्ण माहौल में नमाज संपन्न कराना पुलिस की बड़ी जिम्मेदारी थी और ईदगाह के आसपास पुलिस के आला अधिकारी तैनात रहे। सादे ड्रेस में तैनात किए गए पुलिसकर्मियों के अलावा ड्रोन कैमरे से भी पूरे इलाके की निगरानी की जाती रही। भुलियापुर ईदगाह पहुंचे प्रतापगढ़ के जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक ने गले मिलकर लोगों को ईद की मुबारकबाद दी। खबरों में आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे मानधाता इलाके खबर की, जहां थाना परिसर में रखी गई मंदिर की आधारशिला एसपी ने किया भूमि पूजन। बता दें कि एसपी सतपाल अंतिल शनिवार मानधाता थाना परिसर पहुंचे, जहां उन्होंने राधा कृष्ण मंदिर की आधारशिला रखी। पंडित रविशंकर ओझा के वैदिक मंत्रोच्चार के बीच एसपी ने भूमि पूजन किया। पूजन के बाद उन्होंने कहा कि राधा कृष्ण का भव्य मंदिर निर्माण के साथ थाना भवन का भी सौंदर्यीकरण किया जाएगा। इस मौके पर विधायक विश्वनाथगंज के अलावा अपर पुलिस अधीक्षक पूर्वी और सीओ विनय प्रभाकर साहनी समेत इलाके के तमाम संभ्रांत लोग मौजूद रहे। खबरों में आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे नगर पालिका इलाके खबर की, जहां गंदगी बजबजाती नालियां काशीराम कॉलोनी की बन गई है पहचान।
बोले लोग, कॉलोनी परिसर से हटाया जाए कूड़ा डंपिंग पॉइंट, दिन में एक बार सफाई कर्मचारियों को लगाई जाए ड्यूटी। बता दें तस्वीरें नगर पालिका क्षेत्र के काशीराम कॉलोनी की हैं, जहां तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से यहां के लोग अपनी ज़िंदगी गुजर बसर कर रहे हैं। बजबजाती नालियां काशीराम कॉलोनी की अब पहचान बन गई है और गंदगी की वजह से आए दिन लोग बीमार पड़ते हैं। सुनिए क्या कुछ कहना है इलाके के लोगों का।
दस पंद्रह साल हो गए हम लोग रहने खातिर यहाँ पर इतना गंदगी रहती पर पूरी वहाँ तक थी। ये तो केक की जो तो बैटरी बन गई है तब से जोगापुर लगता है।
कौन सा वार्ड लगता है ये? कोई आता नहीं कर्मचारी सफाई करने के लिए?
कोई नहीं आता।
कितने महीने कै कितने दिन हुए सफाई नहीं हुआ आज तक?
अरे कभी बताओ तो नहीं दस दस पंद्रह साल हो गया ये तो बहुत गंदगी थी तब से कोई नहीं आया नहीं कोई नहीं आया सब कॉलोनी नहीं जो कोई आता तो उधर आ, आगे साफ करके चले जाते पीछे कोई आता ही नहीं है।
मतलब जब से जब से कॉलोनी में कोई नहीं आया। आपने शिकायत की किसी अधिकारी से या नगर पालिका से?
हाँ। और यहाँ पर नाली भी नहीं तो केक वाले बनवा दिए नाली तो तब भी गली में तो इतने छोड़ दिए।
दवा ववा छिड़काव किया जाता है यहाँ की नहीं?
कुछ नहीं यहाँ इधर कोई माने कोई आता ही नहीं है।
खबरों में आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे पट्टी इलाके खबर की, जहां परशुराम शोभा यात्रा निकालने पर दर्ज किया गया पंद्रह लोगों के खिलाफ एफआईआर, जमकर हुआ हंगामा। बता दें कि पट्टी कोतवाली क्षेत्र के करेला बाजार में शनिवार को भगवान परशुराम जयंती बिना अनुमति शोभा यात्रा निकालने वालों को रोक दिया गया। इससे नाराज वहां के लोगों ने हंगामा शुरू कर दिया और धरने पर बैठ गए। धरना प्रदर्शन की सूचना पाकर मंगरौरा ब्लॉक प्रमुख राजीव प्रताप सिंह मौके पर पहुंचे तो किसी तरीके से विवाद शांत हुआ। मामले में देर रात पुलिस ने अखिल भारतीय ब्राह्मण सभा के प्रदेश प्रभारी प्रवीण मिश्रा समेत पंद्रह लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है और मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी गई है।